नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में आपने ऐसे आर्टिकल्स काफ़ी जगह पढ़े होंगे कि इंडिया जो दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन प्रोड्यूसर है, अपने ही देश में यहाँ पर कोविड 19 वैक्सीन की कमी पड़ रही है। यहाँ पे आप देखेंगे सीएनएन का आर्टिकल है, the world's biggest vaccine producer is running out of COVID 19 vaccines. और ये ऐसे टाइम में हो रहा है जब कोविड 19 की सेकेंड वेव चल रही है भारत में। यहाँ पे आप देखोगे ना सिर्फ सीएनएन या फिर वर्ल्ड मीडिया, इवन भारतीय मीडिया यहाँ पे लिख रहा है कि शर्मनाक बात है कि वो देश जो दुनिया भर में 60% वैक्सीन मैन्युफैक्चर करता है, वहीं पर वैक्सीन की पड़ रही है अब कमी। और अभी मैं आपको ये बता दूं कि सेकेंड वेव जो है इंडिया में कोविड 19 की, ये बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। हमें पता नहीं है कि यहाँ पर जो ये स्लोप है कहाँ जाकर रुकेगा, कब फिर यहाँ पे गिरावट आएगी। We do not know right now. अभी के लिए हमें बस इतना पता है कि India desperately needs COVID 19 vaccines. Now अगर आप ये डेवलपमेंट बिल्कुल प्रॉपरली फॉलो नहीं कर रहे तो यहाँ पे एक काफ़ी जेन्युइन क्वेश्चन भी खड़ा हो सकता है कि हमारे यहाँ वैक्सीन्स की कमी पड़ गई, हम तो बांट रहे थे, हम तो यहाँ पे दुनिया भर के वेरियस कंट्रीज़ को, चाहे नेपाल हो, भूटान हो, पैराग्वे हो, कोई कंट्री चाइना से दुखी हो, उसको भी हम बांट रहे हैं वैक्सीन, तो हमारे यहाँ कमी कैसे पड़ गई? देखो, पहले तो यहाँ पे आपको समझना होगा कि इंडिया ने अब तक जो टोटल वैक्सीन्स बांटी है ये अभी भी 100 मिलियन के काफ़ी हद तक कम है। इसमें से ज़्यादातर जो वैक्सीन्स हैं वैक्सीन मैत्री के अंडर, ये एक्चुअली कमर्शियल ऑर्डर थे serum institute of india के। हमने जो बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री वैक्सीन बांटी है गिफ्ट के रूप में, ये है अराउंड 12 टू अराउंड आप कह सकते हैं 15 मिलियन के आसपास। और ये नंबर भी बहुत कम है। यूएन तो आस ये लगा के बैठा है कि इंडिया की तरफ से 200 मिलियन डोजेस अभी और आएंगी, इंडिया इतनी डोजेस और बनाएगा, ये डोजेस प्रोवाइड करेगा पाकिस्तान को, इजिप्ट को, सूडान को। अगर पेंडेमिक से दुनिया को निकालना है तो वहां पर इंडिया का होगा क्रिटिकल रोल। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि इंडिया में वैक्सीन की कमी क्यों आ रही है? तो देखो, इसका यहाँ पे आंसर है Joe Biden की नीति। Joe Biden ने अचानक से एक सरप्राइज दे दिया, एक अजीब सा इन्होंने काम किया है जिसकी वजह से जो Raw Material चाहिए होता है वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग का, ये अभी के लिए भारत में नहीं पहुंच रहा। क्या इसका मतलब ये है कि इंडिया में वैक्सीन बिल्कुल मैन्युफैक्चर नहीं हो रही इस वक्त? तो ऐसा भी नहीं है, मैन्युफैक्चर हम कर रहे हैं, मगर स्पीड काफ़ी हद तक कम हो गई है और प्रॉब्लम अभी लग रही है कि हो सकता है कि आने वाले टाइम में बढ़ जाए। और ये भी पॉसिबिलिटी है कि हम वैक्सीन शायद यूएन को भी टाइम में ना दे पाए और इवन हमारी जो बाकी स्टेट्स हैं, जो हमारे जो हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पर भी वैक्सीन टाइम पे ना पहुँचा पाएँ। ना यहाँ पे आप कह सकते हैं ये तो बहुत ही सीरियस इशू है, इस इशू को रेज करो, फिर यूएस प्रेसिडेंट के सामने ये इशू रेज करो कि हमारे पास अगर Raw Material नहीं होगा वैक्सीन को मैन्युफैक्चर करने का, तो हम वैक्सीन दुनिया के लिए कैसे बनाएंगे, अपने लिए और दुनिया के लिए भी कैसे बनाएंगे। देखो, ये बात हाल ही में रेज करी गई है ओपनली सोशल मीडिया पर।
क्या है कि इंडिया में जो वैक्सीन मेकर्स हैं, serum institute of india, उसके अलावा भारत बायोटेक, ये लोग सरकार को बोल बोल के थक गए हैं। इन्होंने बहुत सारी चिट्ठियाँ भी लिखी हैं। अब ये ओपनली सोशल मीडिया पे यहाँ पे सीधा संवाद करने की कोशिश कर रहे हैं विद यूएस प्रेसिडेंट कि कहीं से इनकी आवाज़ यहाँ पे पहुँच पाए। यहाँ पे आप देख पाओगे ये 16 अप्रैल की ट्वीट है बाय आदर पूनावाला। नाउ आदर पूनावाला कौन है? ये है सीईओ और owner of serum institute of India, जो कंपनी एस्ट्राजेनेका वाली जो वैक्सीन है ये बना रही है भारत में। ये कह रहे हैं कि रिस्पेक्टेड पोटस, पोटस होता है president of the United States, आज के समय Joe Biden, ये कह रहे हैं रिस्पेक्टेड पोटस, आज के समय अगर मिलके काम करना है, पेंडेमिक को हराना है, तो कृपया करके जो एम्बार्गो आपने लगा रखा है पूरी दुनिया को कि आप Raw Material उनको सप्लाई नहीं करोगे, ये प्लीज़ ख़त्म कर दो और एक्सपोर्ट करना शुरू कर दो Raw Material वैक्सीन के लिए, ताकि हम ना सिर्फ अपने लिए पूरी दुनिया के लिए वैक्सीन फिर से बनाना स्टार्ट कर पाएँ। आगे ये भी ऐड कर दिया है कि आपकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनके पास सारे डिटेल्स हैं, क्योंकि इससे पहले काफ़ी चिट्ठियाँ ये ऑलरेडी भेज चुके हैं यूएसए को। और देखो आज के समय serum institute of india क्या है पूरी दुनिया को पता है, और जब यहाँ के सीईओ सीधा Joe Biden को ट्वीट करते हैं तो पूरी दुनिया में न्यूज़ बनती है। यहाँ पे आप देखोगे इवन फ्रांस का जो इनका सरकारी मीडिया है, या मुझे कहना चाहिए गवर्नमेंट बैक्ड मीडिया है फ्रांस 24, इन्होंने भी इसको कवर किया है। वैक्सीन जायंट, ये पूनावाला साहब की बात कर रहे हैं, vaccine giant tweets Biden to end US raw material embargo. अब यहाँ पे आप कहोगे ऑल राइट, मगर अभी भी बात प्रॉपरली समझ में नहीं आई। हम तो आत्मनिर्भर थे, हम तो वैक्सीन खुद मैन्युफैक्चर कर रहे थे, ये Raw Material की बात कहाँ से आ गई, यूएस से हम क्या इंपोर्ट करते हैं? तो देखो आपको यहाँ पे समझना होगा कि बिल्कुल भारत में वैक्सीन प्रोड्यूस करने की क्षमता बहुत बड़ी है, मगर कुछ यहाँ पे Raw Material है जो हमको चाहिए, जो हम आज के समय भी इंपोर्ट कर रहे हैं फ्रॉम यूएसए। ऐसा नहीं है कि यूएस हमारा सिंगल सोर्स है, मगर यूएस काफ़ी बड़ा सोर्स है इन सब आइटम्स का। इससे जो ये वैक्सीन है, जो यूएस से आइटम्स आती है, अभी आपको बताऊंगा कौन सी होती है वो, उससे क्या है कि वैक्सीन बनती है और ज़्यादा इफेक्टिव। सो, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं उन मेन इंपोर्ट्स के बारे में जो हम एक्चुअली खरीदते हैं यूएसए से इंडिया में वैक्सीन को प्रॉपरली मैन्युफैक्चर करने के लिए। इसमें जो होते हैं फिल्टर्स, फिर है बैग, स्पेशल बैग्स होते हैं, उसके अलावा एडजुवेंट। एडजुवेंट इसमें देखो मेन कंपोनेंट है covid 19 vaccine में हम इसको काफ़ी बार ये भी कहते हैं एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड एडजुवेंट। और यहाँ पे आप देख पाएंगे द हिंदू का आर्टिकल है कि जो ये एडजुवेंट है ये एक्चुअली बूस्ट करता है इम्यून रिस्पॉन्स ऑफ कोवैक्सीन। ना सिर्फ serum institute of India, even Covaxin जो है भारत बायोटेक की, वो भी यूज़ करती है इसको। और उन्होंने भी हाल ही में ये कहा है कि जो ये की केमिकल है जो हम इंपोर्ट कर रहे थे फ्रॉम यूएसए, इसकी शॉर्टेज की वजह से हमारी प्रोडक्शन भी काफ़ी हद तक रुक सकती है भविष्य में। ना यहाँ पे आप कह सकते हैं कि अच्छा ठीक है, तो ये जो भी है ये इंडिया में बनाओ जल्दी से जल्दी। देखो पहली बात तो एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो ये वर्ड है एडजुवेंट याद रख लेना, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड एडजुवेंट। आपसे पूछ सकते हैं कि आ, ये एग्जाम में ये किससे रिलेटेड है, it is related to the covid nineteen vaccine. Second बात यहाँ पर ये आती है कि देखिए इसकी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी बढ़ाने की हम कोशिश कर रहे हैं। सी एस आई आर आज के समय कंपनीज के साथ काम कर रही है, मगर इमीडिएट बेसिस पर ये कर पाना थोड़ा सा ट्रिकी होता है। तो इसलिए काफ़ी अच्छी एक अंडरस्टैंडिंग थी विद यूएस कि वो लोग एटलीस्ट जो ये एक कंपोनेंट है ये एक्सपोर्ट करते रहेंगे भारत को, और हम फिर बहुत ही बड़ी मात्रा में जो ये वैक्सीन्स हैं ये प्रोड्यूस करेंगे अपने लिए भी, पूरी दुनिया के लिए भी। मगर यूएस ने देखो क्या किया कि जब Joe Biden पावर में आए, जैसे ही Joe Biden पावर में आए 20 जनवरी 2021 को, तो अगले ही दिन 21 जनवरी 2021 को इन्होंने लागू कर दिया डिफेंस एक्ट ऑफ 1950। ये मैं आपको भी वेबसाइट पे दिखाऊंगा ऑफ द व्हाइट हाउस। इसके अंडर इन्होंने यहाँ पर यह कह दिया कि जो भी इंपॉर्टेंट Raw Materials हैं जिसको इस्तेमाल किया जाता है वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग के लिए, वहाँ पर जो प्रायोरिटी है वो मिलेगी अमेरिकन कंपनीज को। यहाँ पे कहीं ये नहीं लिखा कि अमेरिका एक्सपोर्ट नहीं करेगा, यूएस ये नहीं कह सकता, इससे इनकी काफ़ी आलोचना होगी। इन्होंने बहुत ही क्लेवरली यहाँ पर ये ऐड कर दिया कि प्रेफरेंस जो है, मतलब कि ज़्यादा प्राथमिकता ये देंगे अमेरिकी कंपनियों को। मतलब कि अगर मान लो कोई अमेरिका में कंपनी है, उसने प्रोड्यूस कर दिया ये Raw Material, अब जो ये Raw Material है इसको परचेज करने के लिए पहुंची इंडियन कंपनी, अमेरिकन कंपनी भी, तो जब तक अमेरिकन कंपनी की डिमांड पूरी नहीं हो जाती तब तक इंडियन कंपनी को ये Raw Material यूएस नहीं बेचेगा। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये व्हाइट हाउस की वेबसाइट पे ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है Joe Biden का। आपको याद होगा इन्होंने कुर्सी संभालते ही लगातार एक के बाद एक बहुत सारे ऐसे ऑर्डर साइन किए थे। और यहाँ पे साफ साफ लिखा है ये सब किया जा रहा है defence production act of 1950 के अंडर। एक्ट पहले से ही बना हुआ है, उसको इन्होंने यहाँ पर यूज़ किया है बस। और यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि पर्पस क्या है। ये कह रहे हैं कि जो केंद्र सरकार है, federal government must act urgently and effectively to combat corona virus disease. उसके लिए orders directs immediate action to ensure supplies necessary for responding to the pandemic, ताकि जो ये सप्लाईज हैं ये अवेलेबल रहे और इनमें कोई भी कमी ना आए। और जो ये सप्लाईज हैं इसमें बहुत सारे वो Raw Material भी हैं जो इंडिया को चाहिए for the manufacturing of covid 19 vaccine. Now यहाँ पे आप पूछ सकते हैं यूएस फिर ये सब कर क्यों रहा है? अभी हाल ही में क्वाड का समिट हुआ है, वहाँ पे तो यूएस ने ये कहा है कि ये फाइनेंस करेंगे कि इंडिया में जो वैक्सीन है ये और मैन्युफैक्चर करो, तो अब ये सब यहाँ पर क्यों किया जा रहा है? देखिए ये एक बात यहाँ पे समझ लो कि जो यहाँ पर हुआ है इसका कोई रिलेशन नहीं है इंडिया यूएस डायरेक्ट रिलेशन से, ठीक है, जो स्ट्रैटेजिक रिलेशन है उस सब से इसका कुछ भी लेना देना नहीं है। यहाँ पर क्या हुआ है कि यूएसए ने दिखाई है अपनी लाल फीताशाही और इंडियन गवर्नमेंट ने एक्टिवली इस इशू को रेज किया नहीं है, तो अब ये जो इशू है ये बन गया है काफ़ी बड़ा। और मेरे हिसाब से ये कोई ऐसा इशू नहीं है जो रिजॉल्व हो नहीं सकता। अगर इंडियन गवर्नमेंट अग्रेसिवली यहाँ पे ये इशू रेज करती है वेरियस प्लेटफॉर्म पे, तो मेरा मानना है कि यहाँ पर यूएस मान भी जाएगा। इंडिया के लिए स्पेशल प्रोविजन ये कर सकते हैं इस एक्ट में। सिंपली यहाँ पर ये कहकर कि इंडिया देखो सिर्फ अपने देश के लिए वैक्सीन नहीं बना रहा, अगर अफ्रीका को, मिडल ईस्ट को, इवन यूरोप को वैक्सीनेट करना है, साउथ अमेरिका को वैक्सीनेट करना है, तो उसमें भारत होगा भाग्य विधाता। और मेरे हिसाब से देखिए, जितनी बात करते हैं Joe Biden about vaccines, about pandemic, इनको यहाँ पर स्टेप लेना चाहिए, पूनावाला साहब की बात सुननी चाहिए। जो Raw Material हैं ये अवेलेबल कराने चाहिए इंडिया को, ताकि वैक्सीन की जो प्रोडक्शन है इसमें कोई कमी ना आए। और ये करना कोई ज़रा मुश्किल है भी नहीं। देखो यहाँ पर क्या है कि जो इनका ये defence production act है ना, इसमें दो मेन कंपोनेंट है, एक तो है DPAS, दूसरा है HRPAS। HRPAS की फुल फॉर्म है health resources priority and allocation system. Main issue इसका ही आ रहा है। तो Joe Biden को सिंपली एक और जो एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है ये साइन करना है, और जो HRPAS है इसमें ये बना सकते हैं स्पेशल विंडो फॉर इंडिया, और आराम से इंडिया को मिल जाएगा raw material for producing vaccines. Question यहाँ पर यही आता है कि क्या इंडिया और यूएस की गवर्नमेंट्स इस इशू को प्रायोरिटी बेसिस पर रेज करती है और क्या इसका निवारण जल्दी होता है, या फिर इस इशू को रिजॉल्व होने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। सो, ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहेगा, इस पर कोई अगर अपडेट आती है तो I will present an updated video later on. Finally यहाँ पे मैं ये भी ऐड कर दूँ कि आप किसी भी एग्जाम के लिए अगर आप जेन्युइनली प्रिपेयर कर रहे हैं तो Unacademy डॉट कॉम पे जाओ या फिर Unacademy की ऐप पर, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं किसी भी एग्जाम का कोर्स। live class यहाँ पे आपको मिलेगी, whether you are preparing for UPSC, IIT, GATE, CAT, any examination. और यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है आपके एग्जाम पर, Subscription पे, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं कोर्स। देखो 12 मंथ का कोर्स आपको यहाँ पर पड़ेगा for just four thousand one hundred and twenty five rupees per month. मगर ये प्राइस भी पे मत कर देना, यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा ten percent discount on all the courses, SSC, bank, CAT, twelfth का कोई कोर्स है आपका, 12वीं क्लास का कोई कोर्स है, वहां पर भी you will get discount everywhere. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.